हेलो बच्चों, मैं हूं आपका बायोलॉजी मेंटर अरुण तिवारी। हम लोग लास्ट क्लास में biomolecule में प्रोटीन अमीनो एसिड पढ़ाए थे मैं हमने आपको। अमीनो एसिड को हमने उसमें बताया था डिफरेंट पीएच पर क्या चार्ज होगा। उसके बाद फिर हमने टाइप ऑफ अमीनो एसिड बताया था। उसके बाद मैंने पेप्टाइड बॉन्ड बताया था, पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन किसके किसके बीच में होता है, पेप्टाइड बॉन्ड का पोजीशन कैसा होता है वो मैंने बताया था, पेप्टाइड बॉन्ड की स्टेबिलिटी कैसी होती है वो मैंने बताया था। ये सारी चीज़ें हमने लास्ट क्लास में डिस्कस कर लिए थे, ठीक है। आ, हाँ, आज हम लोग उसके आगे कंटिन्यू करेंगे, आ, इसके आगे कंटिन्यू करेंगे। आ, सभी लोग आ गए हैं? बिल्कुल कल टेस्ट है कृष्णा, कल टेस्ट सभी बच्चों का है, अलेवेंथ का, ट्वेल्थ का, टारगेट बैच सभी लोगों का है। थोड़ा लंबा गैप हुआ, मैं इस वीक में क्लास नहीं ले पाया, और शायद कुछ बच्चे सुने भी होंगे। हमारे यहाँ मिस हैपनिंग एक हो गई थी। आ, हमारे साथी थे, पिछले पंद्रह साल के साथी थे, उनकी उनका डेथ हो गया था कोरोना की वजह से। तो ये सारी चीज़ें थोड़ा मुश्किल में डाल दिया, लेकिन फिर भी खुद को संभालते हुए। और अभी हम लोगों ने अभी हम लोग घर छोड़ चुके हैं, बल्कि दूसरे जगह एक दूसरे जगह सेटअप बनाए हुए हैं। और वहाँ पर हम फिजी, मैं, Nagendra sir, Jaju sir, Brajesh sir, चारों लोग एक एक ही जगह इकट्ठे हो गए हैं, अपने घर, अपने अपने घर को, फैमिली को छोड़कर। और खुद से खाना बना रहे हैं, <laughs> खुद से सब कुछ कर रहे हैं, अपना सारा काम कर रहे हैं, खाना बना रहे हैं, नाश्ता बना रहे हैं, और बस इसलिए कि आपको हम पढ़ा सकें, क्योंकि कोचिंग पूरी तरह से बंद है और कोचिंग पर जाना संभव नहीं है इस पेंडेमिक में। यहाँ लॉकडाउन है, जैसे आज सैटरडे संडे पूरे यूपी में लॉकडाउन है, तो कोई एक्टिविटी नहीं कर सकते। तो हम लोगों ने सोचा कि इसमें बहुत लॉस हो जाएगा, पता नहीं क्या होने वाला है। तो हमने एक दूसरे जगह, एक जगह हम लोग वहाँ पर शिफ्ट हो गए हैं और वहीं पर अब हम लोगों ने स्टूडियो बना लिया है पढ़ाने के लिए, बोर्ड वगैरह वहाँ पर सेट कर लिए हैं और और यहीं से हम पढ़ा रहे हैं फ़िलहाल। अब यहीं एक ही घर के अंदर, गेट के अंदर ही रहना है, खाना बनाना है, खाना खाना है, वो आपको पढ़ाना है। यही तीन काम रह गया है ज़िंदगी में। एक साथी का जाना दुख, एक्चुअली क्या होता है कि अभी तक जो भी आंकड़े होते थे उन नंबर में सुनते थे, कितने लोग डेथ हो गए, ये हो गए। पिछले दो वीक से हम लोग काफ़ी परेशान थे, बहुत ज़्यादा परेशान थे, और अंततः बहुत कोशिश करने के बाद भी हम कुछ कर नहीं पाए। और अभी भी मैं क्लास लेने की स्थिति में बहुत अच्छा फील नहीं कर रहा था, लेकिन अब कब तक, क्योंकि अब केवल हमें हम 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 अच्छा फील नहीं कर रहे हैं, इसकी वजह से बहुत ढेर सारे बच्चों का लॉस हो तो कोई मतलब ये सही चीज़ नहीं है।
ठीक है, हमें किसी भी सिचुएशन में, चाहे आप पढ़ाने का मन करे या आप कितना भी डिस्टर्ब हो, आपको नॉर्मल होना पड़ेगा और आपको पढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि आपकी जो ज़िम्मेदारी है वह सिर्फ आप तक नहीं है, अब बहुत सा बहुत ढेर सारे बच्चों का भविष्य है, फ्यूचर है। तो इसलिए बच्चों, सब कुछ सहते हुए एक अपना प्रिय हमारे बीच का गया, वो उसकी भरपाई कभी नहीं हो सकती। जब भी खाली समय आता है तो याद आ जाता है सारी चीज़ें कि <clears throat> हम लोग ऐसे रहते थे, करते थे। पंद्रह साल का साथ बहुत लंबा होता है। यहाँ एक दो साल, तीन साल, चार साल में शादियों में खटर पटर हो जाता है तो डिवोर्स हो जाता है। तो पंद्रह साल एक साथ रहकर काम करना और चौबीस घंटे में बारह घंटे, पंद्रह घंटे एक साथ रहना तो बहुत पेनफुल है वो, मतलब उसको बयां नहीं किया जा सकता। लेकिन इन सभी चीज़ों में आ, हमें पढ़ाना भी है, काम भी करना है, क्योंकि अगर मैं ऐसे ही शोक अवस्था में पूरी तरह से रहूँगा तो बहुत ढेर बहुत ढेर सारे बच्चों का नुकसान होगा और ये इस अलाउ नहीं करता हमारे प्रोफेशन को। तो इसलिए आप लोगों का साथ रहेगा, आप लोगों का आप लोगों का आप लोगों से बल मिलता है, आ, उस स्ट्रेंथ से हम फिर से खड़े होकर हो पा रहे हैं आपके सामने। और कोशिश करूँगा कि मैं जैसे पढ़ाता हूँ वैसे फिर पढ़ाऊँ, उसी लय में पढ़ाऊँ। शायद आपको पढ़ाने में चीज़ें थोड़ा डाइल्यूट हो। और अभी मैं नाश्ता बनाया हूँ, खाना का नाश्ता करके, मतलब सब कुछ हम लोग अपने से कर रहे हैं, जो भी जो कभी नहीं ज़िंदगी में किए थे। तो खैर स्टार्ट करते हैं बच्चों धीरे धीरे। हम लोग biomolecule ध्यान दीजिए, सभी बच्चे यहाँ ध्यान दें। अभी हम लोग अब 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 जानते हो ऐसा हम लोगों ने सेटअप बना लिया है ना, पूरे देश में लॉकडाउन हो जाए और पूरी तरह से लॉकडाउन हो जाए, मतलब पूरी तरह से, मतलब जो छूट थोड़ी बहुत दूध और सब्जी की होती है वो भी बंद हो जाए ना, तो भी हम लोग आपको पढ़ाते रहेंगे। सोच लीजिए, ऐसा हमने सेटअप बना लिया है। घर से कोई मतलब नहीं है, एक रूम में बंद हो गए हैं, यहाँ पर पूरा सेटअप हम लोगों ने लगा लिया है, इंटरनेट का दो दो तीन तीन कनेक्शन ले लिया है कि कोई टेक्निकल फॉल्ट ना हो, और और कुछ भी बाहर हो उससे कोई मतलब नहीं है। आइसोलेट हो गए हैं, क्वारंटाइन हो गए हैं और अब सेल्फ क्वारंटाइन मतलब यहीं पर हैं, और उसी के साथ साथ आपको पढ़ाना भी है। तो ये हम लोगों की स्ट्रेटजी था, वो हम लोग काम कर रहे हैं। इसलिए माफ़ करिएगा कि इस हफ्ते में हम क्लास नहीं ले पाए, थोड़ा डिस्टर्ब थे, अभी भी हैं, लेकिन अब लेकिन कल मुझे बोला गया कि नहीं अब क्लास तो लेना पड़ेगा, और मैं भी सोचा कि भाई कब तक चीज़ें तो कभी कभी क्या होता है कि किसी का साथ ही होता है बहुत कम दिन के लिए, तो किसी के साथ भी हो सकता है।
तो उसको लेकर कब तक, और हम तो सोच ही नहीं पाते कि वो बंदा हमारे बीच नहीं है। जब वो चीज़ सोचते हैं कि वो बंदा हमारे बीच नहीं है तो हम पढ़ा ही नहीं पाएंगे। हम <clears throat> ये मान के चलते हैं कि वो हमारे साथ हैं, हमें देख रहे हैं, हम उनसे बात कर रहे हैं, तो ये लगता है कि चलो ठीक है हमारे साथ हैं, बस हम मिल नहीं पा रहे हैं उनसे, वो हमें देख रहे हैं। इसी सोच के साथ यही सब पॉजिटिव चीज़ें लेकर फिर से हम शुरू करते हैं। biomolecule में पढ़ा रहा था बच्चों आप लोगों को। चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं। सभी बच्चों को फिर से गुड मॉर्निंग, और उम्मीद है कि आप लोग ऐसे ही हमारा हमारा हौसला अफजाई करेंगे, हमें हमें संभालेंगे और हम आपको संभालेंगे, पढ़ाएंगे। और आप लोग फैमिली के मेंबर हैं और सब कुछ आप ही से हमारा जुड़ा हुआ है। हमारा क्या, हम सभी का चौबीस घंटे आपके बारे में सोचते हैं क्या करें कैसे करें कि और अच्छा हो जाए। और इसी का नतीजा है कि हम लोग, हो सकता है लॉकडाउन जैसी जो केस आ रहे हैं इंडिया में पैंतीस हज़ार चालीस हज़ार एक एक दिन में केस आ रहे हैं, तो बहुत दिनों तक नहीं चलने वाला है। लॉकडाउन हो सकता है फिर हो जाए और कंप्लीट लॉकडाउन हो जाए एक महीने दो महीने के लिए, तब तो पूरा कनेक्शन ही ख़त्म हो जाए। इसलिए हम लोगों ने तुरंत इसको डिसीजन लिया और सेल्फ मतलब आइसोलेट हो गए हैं घर से। और अब अब आपको पढ़ाई बाधित नहीं होगी। थोड़ा इमोशन अंदर से थोड़ा हिल गया था, इसलिए मैं खड़ा नहीं हो पा रहा था आपके सामने। तो आज मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं फिर से वैसे ही उसी लय में जैसे मैं पढ़ाता था वैसे ही पढ़ाऊँ आपको। और जो भी गए हैं हमारे साथी वो हमारे साथ हैं, हम उन हम हमें मान ही नहीं रहे को नहीं है हमारे साथ। और हमेशा उनको फील करते हैं, उनसे बात करते हैं, जो भी बातचीत होती थी और जो उनका सहयोग मिलता था, सपोर्ट मिलता था, जो केमिस्ट्री हमारे उनके बीच में थी, वो अभी भी है। अब उनका काम मुझे करना है, बस ये हुआ है। चलो ठीक है। तो मैं बच्चों अब थोड़ा रिकॉल किया जाए लास्ट क्लास, हम लोगों ने अमीन प्रोटीन पढ़ा था, रिवाइज करते हुए फिर आगे स्ट्रक्चर पर आता हूँ। अमीनो एसिड उन्होंने बताया था बच्चों, अमीनो एसिड क्या है? Amino acid is a amino acid क्या है? Amino acid is a carboxylic acid. Amino acid क्या है? Carboxylic acid in which amino group present. फिर हमने बताया था अमीनो एसिड में एल्किल जो कार्बन होता है वह एसिमेट्रिक होता है या अल्फा कार्बन होता है। उस एसिमेट्रिक या अल्फा कार्बन में एक तरफ ऐसा था, आपको याद होगा, इस तरह का था, सी डबल ओ एच था, आपको याद होगा, यहाँ एल्किल ग्रुप था, यहाँ एन एच टू था और यहाँ हाइड्रोजन था।
ठीक है, एक अमीनो एसिड था, हमने कहा था कि जितने अमीनो एसिड होते हैं सब में एल्किल ग्रुप अलग अलग होते हैं, बाकी तीन चीजें कॉमन होती है। फिर हमने बताया था कि amino acid is carboxylic acid in which amino group present, उसमें अमीनो ग्रुप प्रेजेंट होता है इसमें का, और यहाँ जो कार्बन है वह अल्फा कार्बन है या एसिमेट्रिक कार्बन है। यह अल्फा कार्बन एसिमेट्री में अमीनो ग्रुप जो होता है वह डिसाइड करता है कि डी फॉर्म है कि एल फॉर्म। अमीनो ग्रुप अगर लेफ्ट हैंड साइड में है, अमीनो ग्रुप है लेफ्ट हैंड साइड में है तो इसको एल फॉर्म बोलेंगे, अमीनो एसिड राइट साइड होता है तो इसको डी फॉर्म बोलते हैं। हालांकि नेचुरली अकरिंग जितने अमीनो एसिड होते हैं सब के सब एल फॉर्म होते हैं। सिंपलेस्ट अमीनो एसिड मैंने आपको बताया था क्यों कौन सा होता है, ग्लाइसिन। जहां पर जो ये ठीक है बच्चों, ओके है, ठीक है, आवाज आ रही है, ओके है, ठीक है। तो है थोड़ा दिक्कत बच्चों आज, हमें लगता है मंडे तक हम लोग को होगी, हमें लगता है, तो तब तक सब ओके हो जाएगा, ये भी दिक्कत नहीं आएगी। थोड़ा आपको कोऑपरेट करना होगा क्योंकि थोड़ा नया जगह है तो नई चीज़ें हैं, सेट होने में थोड़ा एक दो दिन लगता है।
तो मैं आगे स्टार्ट करूं, आगे कंटिन्यू करूं? ओके। तो मैं बता रहा था कि अमीनो एसिड, अमीनो एसिड को दो कैटेगरी में हमने बताया था, इसेंशियल अमीनो एसिड और non essential amino acid. Essential amino acid हमने बताया था amino acid which not, which not form in our body, वह अमीनो एसिड जो हमारे बॉडी के अंदर नहीं बनता उसको इसेंशियल अमीनो एसिड बोलते हैं, और जो हमारी बॉडी में बनता है उसको नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड बोलते हैं। हालांकि इसेंशियल हो चाहे नॉन इसेंशियल हो, इन दोनों की ज़रूरत हमारी बॉडी को होती है। ऐसा नहीं है कि नॉन इसेंशियल वाली ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत तो दोनों की है, लेकिन इसेंशियल अमीनो एसिड हमारी बॉडी में नहीं बनता, उसको भोजन के रूप में बाहर से लेना पड़ता है, और नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड हमारी बॉडी में ऑटोमेटिक सिंथेसाइज हो जाता है डिफरेंट मेटाबॉलिक एक्टिविटी से। तो इसेंशियल में हमने दस नाम बताया था, हमने आपको बताया था नाम तो बीसों का याद रखना होता है, लेकिन ऑप्शन क्योंकि आपको देता है क्वेश्चन में, तो आपको एक बात ध्यान रखिएगा, दस अगर इसेंशियल वाला याद रहेगा तो नॉन इसेंशियल वाला ऑटोमेटिक आपको याद हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हमने बताया था आर्जिनिन एंड हिस्टिडीन जो होता है वो सेमी इसेंशियल अमीनो एसिड होता है। फिर हमने आपको पेप्टाइड बॉन्ड समझाया था। पेप्टाइड बॉन्ड जो होता है उसमें हमने बताया था कि पहले अमीनो एसिड का कार्बोक्सिलिक ग्रुप सेकेंड वाले अमीनो के एन एच टू ग्रुप के साथ बॉन्ड बनता है और एक वाटर मॉलिक्यूल निकलता है, और जब वाटर मॉलिक्यूल निकल जाता है तो सी ओ एन एच बॉन्ड बनता है, और वही सी ओ एन एच बॉन्ड जो होता है उसी को हम नाम देते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। क्या नाम देते हैं? पेप्टाइड बॉन्ड उसको बोलते हैं। सी ओ एन एच बॉन्ड को क्या बोलते हैं? Peptide bond. तो ये जो पेप्टाइड बॉन्ड बनता है हमारी बॉडी, सॉरी अमीनो एसिड के बीच में, और जो अगर दो अमीनो एसिड के बीच में एक वाटर मॉलिक्यूल निकल जाता है, पेप्टाइड बॉन्ड बनता है सी ओ एन एच बॉन्ड, जो ट्रांसपोजिशन में होता है। ट्रांसपोजिशन का मतलब यह इस तरह से होता है, सी ओ ऊपर की तरफ होता है और एन एच जो होता है वो नीचे की तरफ होता है। इस सी ओ एन एच बॉन्ड को हम इसको बोलते हैं ट्रांसपोजिशन, और जो ट्रांसपोजिशन होता है वो स्टेबल होता है, ये ट्रांसपोजिशन है, ट्रांसपोजिशन होता है सी ओ एन एच बॉन्ड, ये क्या होता है? ट्रांसपोजिशन या स्टेबल फॉर्म होता है इसका, ट्रांसपोजिशन पेप्टाइड बॉन्ड। फिर हमने आपको एक तरीका बताया था कि अगर डाईपेप्टाइड कोई बोलता है तो इसका मतलब दो, दो अमीनो एसिड का पेप्टाइड, ट्राईपेप्टाइड बोलता है इसका मतलब तीन अमीनो एसिड का पेप्टाइड, पेंटापेप्टाइड बोलता है इसका मतलब पांच अमीनो, मतलब ये tri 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 di penta hexa deca जो भी नाम देता है, यह जो नंबर होता है यह नंबर किसको बताता है? नंबर ऑफ अमीनो एसिड को बताता है। किसको बताता है? नंबर ऑफ अमीनो एसिड को बताता है, नंबर ऑफ अमीनो एसिड को बनाता है। तो नंबर ऑफ अमीनो एसिड अगर चार अमीनो एसिड का कोई पेप्टाइड है उसको हम क्या नाम देते हैं बच्चों? टेट्रापेप्टाइड। इसके बाद हमने बताया था कि जितने polypeptide होते हैं वो सब, जितने प्रोटीन होते हैं, प्रोटीन उसके बाद था, जितने प्रोटीन होते हैं वह प्रोटीन दो तरह का हमने बताया था, मोनोमेरिक प्रोटीन और oligomeric protein. If protein is made up of, if protein is made up of single polypeptide chain, अगर प्रोटीन सिंगल polypeptide chain का बना है तो उसको हम नाम देते हैं मोनोमेरिक प्रोटीन। अगर प्रोटीन सिंगल polypeptide chain का बना है, एक ही तरह के polypeptide chain, एक ही तरह का polypeptide chain पॉलीमराइज होता है तो उसको बोलते हैं मोनोमेरिक प्रोटीन। और अगर एक से ज़्यादा, मतलब दो तीन तरह का, एक से ज़्यादा तरह के polypeptide chain से अगर कोई प्रोटीन बना है उसको ओलिगोमेरिक प्रोटीन बोलते हैं। मोनोमेरिक प्रोटीन का एग्जाम्पल मायोग्लोबिन बताया था, बताया था, जो कि मसल्स में होता है, जो ऑक्सीजन स्टोर करता है, और एक ओलिगोमेरिक प्रोटीन होता है जो कि हीमोग्लोबिन में होता है। हीमोग्लोबिन जो होता है वह ऑक्सीजन का स्टोरेज नहीं करता, बल्कि ऑक्सीजन का ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है ओलिगोमेरिक प्रोटीन। तो दो हुए मोनोमेरिक प्रोटीन और ओलिगोमेरिक प्रोटीन। फिर हमने स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन बताया था। स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन में हमने बताया था कि कोई भी प्रोटीन हो उसके स्ट्रक्चर जो होते हैं वह अमीनो एसिड के हिस्से ही मिलकर बने होते हैं। अभी भी हमने बताया था कोई प्रोटीन है वह polypeptide तो हंड्रेड परसेंट होता है, लेकिन सभी polypeptide प्रोटीन हो ये कोई ज़रूरी नहीं होता। तो सभी प्रोटीन polypeptide होते हैं, लेकिन सभी polypeptide प्रोटीन नहीं होते। मैंने आपको लास्ट क्लास में समझाया था कि अगर कोई polypeptide chain सिर्फ L form of amino acid बना है, L form of amino acids बना है, तो उस polypeptide chain को प्रोटीन बोलेंगे। लेकिन अगर कोई polypeptide chain L form of amino acid के साथ साथ उसमें डी फॉर्म भी है तो उस पॉली तो उस polypeptide को polypeptide कहिए बड़े प्यार से, लेकिन उसको प्रोटीन हम नहीं कह सकते। तो प्रोटीन तभी कहेंगे जब उस polypeptide chain में सिर्फ एल फॉर्म ऑफ, उसमें एल और डी दोनों अगर अमीनो एसिड होंगे तब उसको हम क्या नाम देंगे, उसको हम पॉली उसको हम क्या नाम देंगे, उसको हम polypeptide बोलेंगे, प्रोटीन नहीं। मतलब इसका मतलब प्रोटीन होने के लिए क्या कंडीशन होना जरूरी है? प्रोटीन होने के लिए भैया उसमें जो polypeptide chain है उस प्रोटीन में, वह polypeptide chain सिर्फ L form of amino acid का बना होना चाहिए, उसमें डी फॉर्म अमीनो एसिड नहीं होना चाहिए, तब उस polypeptide को प्रोटीन बोलेंगे। लेकिन अगर कोई polypeptide chain में डी फॉर्म एल फॉर्म दोनों है तब उसको हम polypeptide chain प्रेम से बोलिए, लेकिन उसमें को प्रोटीन नहीं बोल सकते। इसके बाद था बच्चों structure of protein. Structure of protein में हमने आपको बताया था कि स्ट्रक्चर प्रोटीन में चार स्ट्रक्चर होता है, primary structure, secondary structure, tertiary structure, quaternary structure. रुक गया था फिर।
सही हो गया ना? हाँ चल जाएगी।
Primary structure, secondary structure, tertiary structure and quaternary structure, ये चार स्ट्रक्चर हमने बताया था। Primary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन में अगर आपको याद होगा, हमने आपको एक नाम बताया था, जैसे मेरा नाम अरुण है, ठीक है, तो अरुण में ये तो पता है चार अल्फाबेट का यूज होता है, किसका किसका, ए का यूज होगा, ए का यूज होगा, आर का यूज होगा, यू का यूज होगा, एन का यूज होगा। लेकिन इस अरुण को लिखने के लिए यह जो अल्फाबेट का सीक्वेंस है, यह यही सीक्वेंस होना चाहिए। ये नहीं कि आर्बिटरी ए के बाद एन लिख लो, एन के बाद यू लिख दो, यू के बाद आर लिख दो। मतलब अल्फाबेट में क्या क्या होना चाहिए? ए के बाद आर होना चाहिए, आर के बाद यू होना चाहिए, यू के बाद एन होना चाहिए अल्फाबेट में। तो अल्फाबेट ऐसे नहीं हो, ऐसे ही होगा, ऐसा नहीं हो सकता। तो अल्फाबेट ऐसे होगा, अल्फा मेरे कहने का मतलब कोई भी स्पेलिंग आप लिखते हो केवल अल्फाबेट जान जाने से नहीं लिख सकते, उसका करेक्ट एक सीक्वेंस होता है कि इस, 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 इस अल्फाबेट के बाद इसको लिखना होगा। वैसे ही कोई भी प्रोटीन होता है उसका एक स्पेसिफिक, उस प्रोटीन का एक स्पेसिफिक सीक्वेंस होता है। अगर वह सीक्वेंस में एक भी अमीनो एसिड का पोजीशन इधर उधर हुआ, एक पोजीशन, मान लो पांच लाख अमीनो एसिड बना है, पांच लाख अमीनो एसिड है, उस पांच लाख अमीनो एसिड में सिर्फ एक अमीनो एसिड का पोजीशन इधर उधर होता है तो उससे पूरे के पूरे प्रोटीन का स्ट्रक्चर खराब हो जाता है, पूरा पूरे के पूरे प्रोटीन का स्ट्रक्चर खराब हो जाता है, एक का इधर उधर होता है तो। तो इसलिए जो polypeptide होता है, जो, जो polypeptide सॉरी जो प्रोटीन होता है उसमें अमीनो एसिड का एक प्रॉपर सीक्वेंस होता है। को सर ये सीक्वेंस कैसे पता चलता है? यह सीक्वेंस का जो ऑर्डर होता है इसका पूरा इसका पूरा लेखा जोखा होता है डीएनए के पास, और डीएनए उस चीज़ों को या वह जो सीक्वेंस क्या होगा उसको कोड करता है कोडान के रूप में। किसके रूप में? Codon, C O D O N, codon के रूप में। तो कहते हैं कि primary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन जो होता है वह कोडान, कोडान में जो पोजी, जो उसका कोडान में जो पोजीशन होता है उसी पोजीशन के बेसिस पर होता है। मतलब कोडान जो होता है वही डिसाइड करता है कि अमीनो एसिड के बाद क्या सीक्वेंस, सभी प्रोटीन में अमीनो एसिड का क्या सीक्वेंस होगा। तो उस कोडान को ध्यान में रखकर जो अमीनो एसिड का लीनियर स्ट्रक्चर बन जाता है, इसी लीनियर स्ट्रक्चर को हम क्या नाम देते हैं? Primary structure. इस लीनियर स्ट्रक्चर को क्या नाम देते हैं? Primary structure. क्या नाम देते हैं? Primary structure. Primary structure. तो लीनियर स्ट्रक्चर क्या है? Primary structure. क्या है? ये primary स्ट्रक्चर। लेकिन primary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन सिर्फ और सिर्फ तभी बनता है जब प्रोटीन सिंथेसिस होता रहता है। मैसेंजर आरएनए पर वह मैसेज लेकर आया रहता है कोडान के रूप में, उसी के आधार पर उसके कोडिंग होता रहता है। लेकिन इससे काम चलने वाला नहीं है क्योंकि यह स्टेबल नहीं होता। तो primary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन में फोल्डिंग और क्वाइलिंग होती है, और primary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन में जब फोल्डिंग और क्वाइलिंग होती है तो जो स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन बनता है उसको हम नाम देते हैं secondary स्ट्रक्चर।
क्या नाम देते हैं उसको? secondary स्ट्रक्चर बोलते हैं। secondary स्ट्रक्चर। तो जो primary स्ट्रक्चर में फोल्डिंग और कॉइलिंग होती है तो जो स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन बनता है उसको हम क्या नाम देते हैं? Secondary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। क्या नाम देते हैं? Secondary structure of protein. लेकिन एक बात इसमें ध्यान रखिएगा, secondary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ किसी भी ऑर्गेनिज्म का केवल स्ट्रक्चरल कंपोनेंट बनाता है। इसका मतलब ये होता है तो सर स्ट्रक्चरल कंपोनेंट मतलब, मतलब उस, उस ऑर्गेनिज्म का केवल स्ट्रक्चर बनाता है। वो क्या बनाता है? केवल स्ट्रक्चर बनाता है और केवल स्ट्रक्चर बनाता है और कुछ नहीं बनाता, केवल स्ट्रक्चर बनाता है। मतलब वह, वह कहोगे सर प्रोटीन, हाँ प्रोटीन दो तरह का होता है बच्चों, स्ट्रक्चरल प्रोटीन और फंक्शनल प्रोटीन। जो स्ट्रक्चरल प्रोटीन होता है केवल स्ट्रक्चर बनाता है, और जो फंक्शनल प्रोटीन होता है वह प्रोटीन सिंथेसिस भी, सॉरी, जो फंक्शनल प्रोटीन होता है वह एंजाइम की तरह भी काम करता है। जितने एंजाइम होते हैं जो प्रोटीन नेचर के होते हैं ना, वो सभी फंक्शनल प्रोटीन कहे जाते हैं। तो जो प्रोटीन एंजाइम की तरह काम करता है that is known as functional protein. और जो प्रोटीन केवल स्ट्रक्चर बनाता है, जैसे बाल है, नेल है, नाखून जो होता है, बाल है, या जो, अ, कैटल गाय भैंस होता है उसमें सींग होता है, खुर होता है, तो ये सारा स्ट्रक्चर जो मैं मैंने बताया यह एक्सोस्केलेटन में आता है। एक्सोस्केलेटन यह, यह सब प्रोटीन है, केराटिन प्रोटीन के बने होते हैं। तो केराटिन प्रोटीन कौन सा स्ट्रक्चर होता है? secondary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है। तो याद रखिएगा, secondary structure of protein only present in secondary structure of protein, secondary structure of protein only present in structural component of organism. जो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट ऑर्गेनिज्म का होता है सिर्फ उसी में पाया जाता है। जो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट ऑर्गेनिज्म का होता है वो सिर्फ वहीं पर पाया जाता है। इसके बाद क्या होगा, आ, हाँ, स्ट्रक्चर प्रोटीन हमने secondary स्ट्रक्चर में दो बताया था, अल्फा हेलिक्स और बीटा प्लीटेड शीट, अगर आपको याद होगा। अल्फा हेलिक्स हमने बताया था हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, ऐसे ऐसे हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, और इसमें हेलिक्स में यहाँ इंट्रापेप्टाइडल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। ये हाइड्रोजन बॉन्ड हमने बताया था फर्स्ट अमीनो एसिड के NH2 ग्रुप का हाइड्रोजन, चौथे फोर्थ अमीनो एसिड के कार्बोक्सिलिक ग्रुप के ऑक्सीजन के बीच में ये बॉन्ड बनता है, हाइड्रोजन बॉन्ड, और यह इंट्रापेप्टाइडल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। और एक हेलिक्स में 3.6 अमीनो एसिड होते हैं। सब क्लास क्लास में बहुत डिटेल में पढ़े थे हम लोग। एक हेलिक्स में कितने अमीनो एसिड होते हैं? 3.6 अमीनो एसिड होते हैं। और ये जो अल्फा हेलिक्स होता है यह पाया कहाँ जाता है? Keratin protein of hair and nail में। किसमें? Keratin protein of hair and nail. Hair और नेल के केराटिन प्रोटीन में यह, अ, अल्फा हेलिक्स पाया जाता है। इसके बाद हाँ हमने बताया था beta pleated sheet. Beta pleated sheet में इंटरपेप्टाइडल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। डिफरेंट polypeptide chain होते हैं, वो सभी polypeptide chain आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े रहते हैं, वहां इंटरपेप्टाइडल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है।
बीटा प्लीटेड शीट पाया कहां जाता है? फाइब्रियन प्रोटीन ऑफ सिल्क में। फाइब्रियन प्रोटीन कहां होता है? जो रेशम होता है, सिल्क होता है, उसमें जो फाइब्रियन प्रोटीन होता है उसमें पाया जाता है बीटा प्लीटेड शीट। एक चीज और मैं यहां पर बता दूं आपको, ग्लाइसिन और प्रोलीन दो अमीनो एसिड होते हैं, लिख लीजिएगा इसको, ग्लाइसिन एंड प्रोलीन, ये दोनों amino acid helix destabilising amino acid कहे जाते हैं। Glycine and proline both amino acid is known as glycine and proline. Glycine और प्रोलीन ये दोनों अमीनो एसिड जो होते हैं इनको हेलिक्स डीस्टेबलाइजिंग अमीनो एसिड बोलते हैं। हेलिक्स डीस्टेबलाइजिंग अमीनो एसिड मतलब हेलिक्स बनने नहीं देते। ग्लाइसिन प्रोलीन जो होते हैं या हेलिक्स बनने नहीं देते, हेलिक्स नहीं बनने देते। कौन? ग्लाइसिन और प्रोलीन। ग्लाइसिन प्रोलीन हेलिक्स का फॉर्मेशन नहीं होने देते। ये जहां फिर भी रहेंगे, ये जहां भी रहेंगे वहां पर इस तरह का ऐसा, जैसे मान लो यह polypeptide chains है ना, और यहां पर ग्लाइसिन प्रोलीन है, जी पी जी पी है, तो जब ये हेलिक्स में कन्वर्ट होगा, जहां नहीं है वहां होगा, लेकिन जहां है वहां नहीं होगा। फिर ऐसे ऐसे देख लो, देख लो, यहां देखो, यहां पर ग्लाइसिन एंड प्रोलीन है, एक ग्लाइसिन प्रोलीन था polypeptide chains में, तो ये देखो सीधा बन गया, यहां हेलिक्स नहीं बना, इसीलिए ग्लाइसिन प्रोलीन को क्या बोलते हैं? हेलिक्स डीस्टेबलाइजिंग अमीनो एसिड। लिख लो इसको, glycine and proline is known as helix destabilising amino acid, helix destabilising amino acid. Yes yes Niyati बिल्कुल सही कर रही हो, राइट हैंडेड होता है, ऐसे दाहिने तरफ होता है। नियति मंडल बिल्कुल सही क्वेश्चन आपका है sir, alpha helix right handed manner होगा ना? हाँ बिल्कुल होगा, राइट हैंडेड मैनर। समझ गए बच्चों? बीटा प्लीटेड शीट हमने आपको बता ही दिया। इसके बाद है बच्चों tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। कौन सा? Tertiary, tertiary structure of protein, tertiary structure of protein ध्यान से सुनो। अब यहां से यह आगे कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि बहुत दिन हो गया था ना, इसलिए <coughs> थोड़ा रिवाइज करना जरूरी था। tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन जो होता है, यह secondary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन में हेलिक्स सॉरी फोल्डिंग एंड लिख लो, tertiary structure of protein heading डालकर लिख लो। If folding and coiling occurs in, folding and coiling occur in secondary structure of protein, folding coiling होता है किसमें? Secondary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन में। Folding and coiling occurs in secondary structure of protein and structure of protein which form is known as tertiary structure of protein. जो स्ट्रक्चर प्रोटीन का बनता है उसको क्या बोलते हैं? Tertiary structure of protein.
Tertiary structure of protein क्या बोलते हैं? Tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। और कहते हैं कि इसका मतलब कहोगे सर जैसे primary स्ट्रक्चर से secondary स्ट्रक्चर इसलिए बना था कि वह स्टेबल होता है, बिल्कुल। क्या tertiary secondary स्ट्रक्चर से tertiary स्ट्रक्चर बना, क्या tertiary स्ट्रक्चर secondary स्ट्रक्चर से मजबूत होता है? हाँ भाई, tertiary स्ट्रक्चर जो होता है वह secondary स्ट्रक्चर के तुलना में ज्यादा स्टेबल होता है, ज्यादा मजबूत होता है। कौन? Tertiary structure. Tertiary structure is more stable than, और मोर स्टेबल छोड़ो, जितने स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होते हैं उन सब में सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी होती है? Tertiary स्ट्रक्चर प्रोटीन की। और इसको और एक बात बताऊं पते की, कि tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन इसको क्यों बोलते हैं? Tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसका स्ट्रक्चर थ्री डायमेंशनल होता है। कैसा होता है? थ्री डायमेंशनल होता है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, लाइट सॉरी लेंथ विड्थ और हाइट तीनों होता है। तो थ्री डी होता है, थ्री डी होता है, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है, इसीलिए इसको tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन बोलते हैं। और मजे की बात बताऊं, जो एंजाइम होता है ना, जो एंजाइम प्रोटीन नेचर का होता है ना, वह एंजाइम कौन से प्रोटीन, कौन से स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है? Tertiary स्ट्रक्चर प्रोटीन होता है। कौन सा स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है? Tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है। वो, वह tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है। तो tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है, वो tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है। समझ में आया? तो tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन ही एंजाइम की तरह काम करता है। Tertiary structure of protein more stable protein होता है, उससे ज्यादा। और एक बात मैं बताऊं, जो tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है उसमें इस तरह से फोल्डिंग कॉइलिंग होती है, उसके जितने पोलर साइड होते हैं, पोलर, पोलर साइड जो होते हैं वह एक्टिव साइट ऑफ एंजाइम बनाते हैं। लिख लीजिएगा, Folding and coiling occurs in secondary structure of protein to form tertiary structure, and folding and folding and coiling occur in such a way that, such a way that polar portion, polar, polar portion of structure of protein behave as active site. जो पोलर स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है वह एक्टिव साइट की तरह बिहेव करने लगता है, एक्टिव साइट की तरह बिहेव करने लगता है, एक्टिव साइट की तरह बिहेव करने लगता है, एक्टिव साइट। तो इसका मतलब जो tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है वही एंजाइम की तरह काम करता है, या जो एंजाइम होते हैं वह tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन ही enzyme of protein is act as. सभी लोग समझ रहे हैं?
हेलो बच्चों, अन्वेषा अभी बोली है यस सर यस सर। लग रहा है लैक हो रहा है, मतलब मैं बोल रहा हूँ बहुत देर बाद आपके पास पहुंच रहा है। प्रोटीन जो होता है उसमें थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है। This is most stable structure of protein and this is very sensitive to temperature. Temperature के, के लिए यह बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, क्योंकि टेम्परेचर अगर ज़्यादा हो जाता है तो जिसे आप सुनते होंगे ना कि कहते हैं दूध फट गया, तो दूध क्या सिला हुआ रहता है? नहीं ना। फटने का मतलब वहाँ ये होता है कि उसका जो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है प्रोटीन का, वो प्रोटीन का स्ट्रक्चर खराब हो जाता है वो टेम्परेचर के लिए। इसीलिए कहते हैं दूध आता है तो गर्म करके रख दें तो टेम्परेचर का वेरिएशन होता है, तो इसीलिए याद रखिएगा tertiary, tertiary structure of protein is very sensitive to temperature. जो tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है उसमें छह बॉन्ड होते हैं, ये बॉन्ड टेम्परेचर का वेरिएशन होता है, तो इसीलिए याद रखिएगा tertiary, tertiary structure of protein is very sensitive to temperature. जो tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है उसमें छह बॉन्ड होते हैं, ये बॉन्ड याद रखना होगा आपको। सिक्स बॉन्ड पाए जाते हैं, छह बॉन्ड होते हैं। मैं लिख रहा हूं, लिखिए आप भी कौन से बॉन्ड होते हैं वो मैं लिख रहा हूं, देखो लिखो। पहला कौन सा बॉन्ड बच्चों? Peptide bond. Second hydrogen bond. ये देखो ये छह बॉन्ड हैं, peptide bond, hydrogen bond, disulphide bond, ionic interaction, hydrophobic interaction और van der Waals force of interaction. Please इसको आप नोट कर लीजिए। ये all six bond present in tertiary structure of protein. ये सभी छह बॉन्ड जो होते हैं वो tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन में पाए जाते हैं। इसको नोट करिए बच्चों। सॉरी बच्चों, बफरिंग हो रही है, मैं समझ रहा हूँ, बफरिंग हो रही है, मैं समझ रहा हूँ। मैंने बताया ना कि नए जगह पर सेट किए हुए हैं, तो आज अभी हम लोग, अ, मतलब दो तीन सर्विस प्रोवाइडर से इंटरनेट कनेक्शन लिया है। जानते हो साठ एम बी पी एस।
डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन बोलते हैं। तो और tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन सबसे ज्यादा सेंसिटिव किस चीज से होता है? टेम्परेचर से, टेम्परेचर से, डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन। अगला है बच्चों quaternary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। याद quaternary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन कहते हैं कि ट-, primary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन जो होता है उसमें फोल्डिंग कॉइलिंग होती है तो secondary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है। Secondary स्ट्रक्चर प्रोटीन में फोल्डिंग कॉइलिंग होती है तो tertiary स्ट्रक्चर बनता है, और tertiary स्ट्रक्चर में फोल्डिंग कॉइलिंग होती है, सॉरी tertiary स्ट्रक्चर में फोल्डिंग कॉइलिंग नहीं होती। नहीं चल पा रहा है यार। मैंने बताया कि primary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन में फोल्डिंग कॉइलिंग होती है तो क्या बनता है? Secondary स्ट्रक्चर, क्योंकि secondary स्ट्रक्चर primary स्ट्रक्चर की तुलना में ज्यादा मजबूत होता है। फिर secondary स्ट्रक्चर में फोल्डिंग, फोल्डिंग कॉइलिंग होती है तो क्या बनता है? Tertiary स्ट्रक्चर, क्योंकि tertiary स्ट्रक्चर secondary स्ट्रक्चर की तुलना में ज्यादा स्टेबल होता है। लेकिन हमने तो बताया ना कि tertiary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन जो होता है वो हाईली स्टेबल होता है, उससे ज्यादा स्टेबल कुछ होता ही नहीं। इसलिए कहते हैं जब quaternary स्ट्रक्चर बनता है तो इसमें कई tertiary, चार quaternary मतलब चार, चार टर्स, कई tertiary स्ट्रक्चर मिलकर क्या बनाते हैं? Quaternary स्ट्रक्चर। तो मेनी tertiary स्ट्रक्चर कंबाइंड लिख लो, many tertiary structure combined to form quaternary structure. और इसका इस एग्जांपल सबसे बढ़िया है हीमोग्लोबिन। कौन एग्जांपल है इसका बच्चों? हीमोग्लोबिन इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल है। और कोरोना वायरस जो होता है उसका जो कैप्सिड होता है, कैप्सिड मतलब प्रोटीन खोल, वायरस का जो प्रोटीन खोल होता है उसको कैप्सिड बोलते हैं। खोल होता है उसको क्या बोलते हैं? कैप्सिड। तो जो कैप्सिड ऑफ वायरस होता है वह भी quaternary स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन का बना होता है। ठीक है बच्चों, एक होता है डोमेन।
हमने बताया बच्चों कि अगर कोई, मैं बता दे रहा हूँ डोमेन की बोल रही है कि अगर कोई नहीं चल पा रहा
छोड़ दीजिए टाइम
बच्चों, मैं इसी क्लास को रिपीट करूंगा नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में हम आज डोमेन वगैरह पढ़ा दूंगा, रिपीट करूंगा, उसके बाद फिर आगे कंटिन्यू करूंगा, ठीक है।
आ गया, अच्छा आ गया। आप बोल दीजिए नेक्स्ट क्लास में।
तो नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ाएंगे इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम आज वाली क्लास बहुत डिस्टर्ब हुआ, मैं समझ रहा हूँ, पूरा बफरिंग हुआ है पूरे क्लास तक, तो मैं इसी आज वाली क्लास रिपीट करूंगा नेक्स्ट क्लास में, फिर आगे बढ़।